Hello Friends, Welcome to our channel Let's Nurture Our Minds आज मैं आपके साथ एक बहुत important topic पर बात करने वाली हूँ वैसे तो मेरे हरे topic important होता है क्योंकि वो health से related होता है क्योंकि आपकी से और आपकी खुशी से related होता है इसलिए हरे एक important होता है लेकिन आज का जो topic है वो और भी ज्यादा important है क्योंकि वो हमारी आज कल की डाइटरी हैबिट से जुड़ा हुआ है नेक्स तैम जब भी आप चिप्स का पैकट को लें कुर कुरे को लें मुर मुरे को जो भी आप ऐसी चीज खो लें तो आप इस वीडियो को जुरूर देख लें ताकि आपको पता चले कि कितना नुकसान छाव कक और आपको हो रहा है इंडियर्कटली उस दिन नहीं हो रहा है लेकिन हां तीरे दीरेक करके आपकी सियत को कितना खराब करएए अब अगर आपने गलड तरीके से पगाई तो भी आपको नुपसान करें आज हम बात करेंगे कि क्यों नहीं खानी चाहिए यह चीज़ें क्यों नहीं खानी चाहिए आज कल अगर हम अपने चारों तरफ देखते हैं तो सबकी बॉड़ी शेप बिगडा हुआ है और उसके बिगड़े होने का मेन कारण यही है जो हमारी डाइट है वो सही नहीं है हम जो चीज भी खाते हैं वो सरफ हमारी बॉड़ी शेप को खराब नहीं कर रही है लेकिन अंदर से भी हमें खोकला करते जा रही है जर्नल ऑफ अमेरिकन मेडिकल असोशियेशन का एक पर इतनी obesity क्यों बढ़ रही है इतने heart की problems क्यों हो रही है इतने diabetes का problem क्यों हो रही है इतनी lifestyle disease क्यों हो रही है इस सब के बारे में चपा था और उसमें main reason था यह जो चीज़ें हम खाते हैं जो processed हैं जो on the counter and ready to eat हमको मिलती हैं वो चीज़ें हमें कितना नुक्सान कर रही है पुराने समय में लोग इतने हटे कटे क्यों रहते थे कुप दब के काम करते थे मैंने तो बच्पन में देखा है खेत में काम करते थे दिन बर ladies हो चैचैन सो हमारी आतो ladies भी बहुत काम करती है और हटे कटे रहते थे मस रहते थे घी डूद दई जो खाया वो अज़ें हो अगर फुल क्रीम दूर पी लिया, तो डर लगता है कि मोटे हो जाएंगे, डर लगता है हजम नहीं होगा, क्यों हैं ये सारी प्रॉब्लम्स? ये सारी प्रॉब्लम्स इसी लिए हैं कि हमने आपने आपको अंदर से इतना कमजोर कर लिया है, ये चीजें खा खा के फालतू की कि हम उनको डाइजस नहीं कर पाते हैं, उन लोगों की सरफ फिजिकल हैल्थ अच्छी नहीं होती थी, उनकी मेंटल हैल्थ भी बहुत अच्छी होती थी, उन दिनों में तो किताबे इतनी नहीं थी, उनको हर चीज याद रहती थी, और एक पीडी से दूसरी पीडी में पा अच्छी होती थी, मेमरी पावर बहुत अच्छी होती थी, ऐसा इसली होता था कि वो न्यूट्रियंट डाइट खाते थे, हमारी जरह ऐसी चीज़े नहीं खाते थे, जो हमें बड़ी स्वाद तो लगती हैं, पीजा खालिया, बर्गर खालिया, चिप्स खालिया, 50% जो लोगों को depression हो रहा है, जो लोगों को stress हो रहा है, जो anxiety हो रही है, जो obesity बढ़ रहे है, वो इसी processed खाने की कारण हो रही है, तो देखो कितना नुक्सान करने वाला यह processed food, fit रहने का एक simple सा मंत्र है, 70% diet, 30% exercise और 100% gut health, आपके 100% अगर gut health है, तो आप हमेशा fit रहते हैं, लेकिन आजकल सबकी गट हेल्थ में प्रॉब्लम है, गैस, एसिडिटी, बदहजमी, ठकान, कमजोरी, चिड़ चिड़ापन, यह सब के साथ लगा हुआ है, और यह इसलिए लगा हुआ है, कि हमारी गट हेल्थ कमजोर है, हमारी गट में कुछ माइक्रोब्स होते हैं, उनका बालन्स और रहते हैं, घ Lang को करने चासे करने असनी खरनड़ाब सय्कूश सकते, jakड में रहे थाचे, wherein खली मितों तरफड़ाब्स हाँ हां, ज़िसको जखुत रहते हैं, और तो भाट पलज़ा सब कर सOMEक्य का दें, जाथ कि न नकरें यह सायं होच्था नहीं खंवाधी, हमारी entitring के वाल के चारों तरफ जमता रहता है, और bad bacteria बनता रहता है, और वो bad bacteria जो है, वो हमें बिमार करता रहता है. तो ये तो पहले भी आपने सुना भी होगा न, जैसा खाओगे अन, वैसा रहेगा मन, और जैसा रहेगा मन, वैसे होगा आपके विचार, वैसा होगा आपका आच रण तो खाने का सीधा सीधा संबंद आपकी mental और physical health से है हमारे गट में जो good bacteria है वो कुछ ऐसे neurochemicals produce करता है जैसे dopamine, serotonin melatonin, ये ऐसे chemicals है जो हमें हमारी खुशी का कारण होते है, जो हमारे stress को खतम करने का कारण होता है तो ये chemicals तब बनते हैं जब हमारा gut bacteria अच्छा है तो ये chemical ज़्यादा बनेगे जितने ज़्यादा बनेगे उतने हम खुश भी रहेंगे और stress free भी रहेंगे और healthy भी रहेंगे लेकर अगर gut bacteria bad हो गया है तो फिर हमें सारी चीजों का सामना करना पड़ेगा परिशानिया होंगी हमारे gut में मिलने वाला good bacteria हमारे mood को भी regulate करता है good bacteria good mood bad bacteria bad और ये good bacteria कब बनता है जब हम हरी सबजियां खाएं जब हम fruit खाएं whole grain खाएं good fat खाएं तो हमारा ये good bacteria बनता है है और य lados एक हम आणा ष tonic फोडे है जब हम process food खाना शुरू करते हैं तो बैड बेक्टीरिया बनना शुरू हो जाता है good resurrect Informationen को खतम घ्रता जाता है और हमें हमारी वारी बिमारी का कारण बनता है अब कौन आते हैं कि कौन कोंसे में बार बार processed food के बात करें नहीं कौन-कौन से वो फूड प्रोसेस फूड स्वीट फूड मीठे मीठा मार्केट से मीठे मने मनाए फूर साते हैं फिजी ड्रींग्स स्वीट ड्रींग्स जो वह सुट नर आते हैं या है कल तो एक और होगया हर मिठाई हो चाहिए ड्रिंक को कुछ भी हो इस शुगर फ् और खतम नहीं कर सकते हैं, तो minimum तो कर देना चाहिए, अगर हम इन चीजों को खाते रहते हैं, तो इडिप्रेशन का कारण बनती है, इंफ्लेमेशन का कारण बनती है, और इंफ्लेमेशन अगर हुआ, तो आपकी body एक का कारण भी बनती है, हमारी body में serotonin नाम का जो एक chemical है, वो हमारे gastro intestine में बनता है, 80 से 90 परसेंट वहीं बनता है, और वो कौन सी जगह है, जहां पर हमारा food digest होता है, तो अगर वहाँ पर ऐसा food पढ़ा हुआ है, जो डाइजेस्टी नहीं हो रहा है, जो पढ़ा हुआ सड रहा है, तो यह जो हमारा chemical है, वो नहीं बनेगा, serotonin नह में बता है, कि वो हमारे लिए अच्छी है, तो हमारे gut में, हमारे colon में जाके, वो वहां की linings को इतना मजबूत कर देते हैं, कि जिससे हमारी immunity बढ़ते हैं, जिससे बहार से उने वाले bacteria के attack से हम बसते हैं, और हम अपने आपको immunity को बढ़ाते हुए, healthy रखते हुए, और अभी packet नहीं देखे थे, बचपर में देखके नहीं खाया था, क्योंकि जो चीज आती थी, वो अच्छी आती थी, आज कर जो चीज आती है, वो टेस्टी आती है, लेकिन खाने के लिए अच्छी नहीं होती है, आपने वो चीज़ें खानी हैं, जिसमें सारे vitamins हों, जिसमें minerals हों, जिसमें fallet हों, जिसमें iron हो, magnesium हो, calcium हो, zinc हो, क्योंकि ये सारे चीज़ें आपके bones को भी चाहिए, ये सारे चीज़ें आपके skin को भी चाहिए, ये सारे चीज़ें आपके muscles को भी चाहिए, तो आपको ऐसे food items खाने हैं, जिनमें ये सारे चीज़ें आपको काफी मात्रा म मिले जो खाने में easy to digest हो, खाने में जल्दी से वो हजम हो जाएं, आपके पेट में पढ़के, कचरा बनके सड़ते नहीं रहें, ऐसे food item अगर आप खाते हैं, तो आप खुद को depression जैसी बड़ी भयानक बिमारे से बचा सकते हैं, stress जैसी problem से अपने आपको बचा सकते हैं, आप अपने आपको मुटापे से बचा पाएंगे, ऐसे food items खाने चाहिएं, जिसमें ट्रेक्टोफेन ज्यादा हो, जो आपके body के अंदर ज्यादा से ज्यादा serotonin produce करने में मदद करें, क्योंकि वो एक good hormone है, जो आपको खुश रखने में मदद करें, आपको healthy fat खाने चाहिए, omega 3 आपको काफी खाना चाहिए, omega 3 आपको nuts and seeds में मिलता है, बदाम में मिलता है, कई चीज़ों में मिलता है, तो आपको good fat खाना चाहिए, आजकल fat से लोग तोबा कर लेते हैं, नहीं हम मोटे हो जाएंगे, आप मोटे होने के डर से good fat को खाना बनने करें, good fat must है, कम से कम 1 teaspoon घ घी आपको daily जरूर खाना चाहिए, जो गाय का मिल जाए तो कहने ही कहा है, या घर का बनागी वो तो बहुत आदा अच्छा है, market वाले तो मिलावट वाले आते हैं, तब तो फिर बैटर है कि आप nuts or seeds काएं, उससे आप अपना omega 3 लें, जब आप healthy fat खाते हैं, तो आपका जो बड़ी में neurosystem है, जो neurotransmitter है, जो आपकी बड़ी का संदेश वाहक है, आपकी पूरी बड़ी में संदेश पहुचाते हैं, क्या चहिए, क्या नहीं चहिए, क्या करना है, क्या नहीं करना है, तो जितना अच्छा खाना खाएंगे, उतने अच्छे संदेश आपको मिलेंगे उतनी अच्छी आपकी health रहेगी और मैं यह चाहते हूँ कि किसी की भी health खराब नहीं हो, दवाईयों पर निर्भर ना रहना पड़े, दवाई कभी कभार बिमार होगे, खाली एक अजबार तो अलग बात है, लेकिन दवाईयां ही आपका बोजन नहीं बन जाए, ऐसा नहीं होना चाहिए, आईरवेज के हिसाब से अगर हम चलते हैं, अगर खाते हैं, तो हम बिमार नहीं होगे, आप भी खुद को बिमारियों से बचा के रखिए, मेरे साथ बने रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, थैंक्यू